नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका मैथ्स की क्लास में। तो जो मेन फोकस फिलहाल अभी हमारा रहेगा वो आपका रहेगा haryana CET के ऊपर, ठीक है। तो haryana CET में जो आपके पास चीज़ें आएंगी वो मैथ्स में जो चीज़ें रहेंगी वो आपके पास रहेंगी, एक तो रहेगी आपके पास अर्थमेटिक, ठीक है, और एक जो रहेगा वो आपके पास रहेगा एडवांस का सब्जेक्ट, एडवांस। तो अर्थमेटिक जो चीज़ रहेगी वो आपके पास रहती है अंक गणित। अब अंक गणित में जो आपके बेसिक कैलकुलेशन के जो टॉपिक्स हैं वो रहते हैं, जैसे टाइम स्पीड डिस्टेंस हो गया, Time and Work हो गया, और इनके अंदर जो टॉपिक हैं परसेंटेज हो गया, ठीक है, टाइम स्पीड डिस्टेंस आ गया। इसके नीचे आपका टॉपिक रहेगा आपका किसका, ट्रेन का, रेलगाड़ी जो आती है। ट्रेन के बाद इसी में नीचे एक टॉपिक आपका रहता है जो इसी के ऊपर डिपेंड करता है, बोट एंड स्ट्रीम का, यानी नाव और धारा का जो टॉपिक है। तो ये सारे के सारे जो आपके बेसिक कैलकुलेशन के ऊपर डिपेंड करते हैं वो आपके किस में रहेंगे, वो रहेंगे आपके अंक गणित में, ठीक है। तो एडवांस का जो टॉपिक रहता है ये आपके पास रहेगा ट्रिग्नोमेट्री, और इसी का एक बेस टॉपिक रहता है height and distance, height and distance, उन्नयन कोण वाला और अवनमन कोण वाला, ठीक है। ट्रिग्नो के बाद चीजें रहेंगी आपके पास एल्जेब्रा की, एल्जेब्रा यानी बीजगणित, बहुत बेसिक बेसिक से क्वेश्चन आएंगे लेकिन क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद जो चीज़ है वो है हमारे पास सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक HSSC में मेंसुरेशन, और मेंसुरेशन में दोनों चीज़ें आपसे पूछी जाती है, टू डी और थ्री डी, ठीक है। तो टू डी में आपके पास रहेंगे स्क्वायर हो गया, वर्ग जिसको हम बोलते हैं, रेक्टेंगल हो गया, ठीक है, आयत, ठीक है, सर्कल हो गया और ट्रायंगल आ गया। इससे बाहर की कोई चीज़ें नहीं है आपकी टू डी में। और थ्री डी में जो रहेंगी वो इसके ऊपर ही रहता है भी, एक हो गया क्यूब, घन हम जिसको बोलते हैं, एक हो गया आपका क्यूबॉइड यानी घनाभ जिसको बोला जाता है, सर्कल का या रहेगा स्फीयर, ठीक है। और सर्कल से ही चीज़ें क्या बनती हैं आपकी सिलेंडर यानी कि बेलन, और कोण, कोण यानी कि जो चीज़ें आपकी शंकु की आती हैं, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं ये आपको पढ़नी पड़ेंगी किसमें, एडवांस लेवल के टॉपिक्स में। तो मेंसुरेशन सबसे आपका इंपॉर्टेंट रहता है मैं अगर कहूँ तो, ठीक है। तो इसी के क्वेश्चंस आपके ज़्यादातर रहेंगे। तो अर्थमेटिक अगर हम स्टार्ट करें तो जो आपका बेसिक सा टॉपिक है वो आपका रहता है Time and Work का। किसका? Time and Work का, ठीक है, समय और कार्य।
समय और कार्य। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन, अगर हमें काम करना है तो हमें जो चीज़ों की ज़रूरत होती है वो ज़रूरत होती है लेबर की। और लेबर मैन भी हो सकता है, वुमेन भी हो सकती है और चिल्ड्रन भी हो सकते हैं। और दूसरी जो चीज़ ज़रूरी होती है भी आपको कार्य कितनी देर में करना है, देर में यानी चीज़ें डिफाइन होती हैं किसमें, समय में। समय आपका होता है डेज, और हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें, आवर्स में। और बाकी हो सकता है दोनों ही चीज़ें आपको गिवन हो, डेज भी गिवन हो और आवर्स भी गिवन हो, तो ये चीज़ें भी आ सकती है, ठीक है। और लेबर में भी जो चीज़ ज़रूरी रहेगी वो रहेगी इन लोगों की एफिशिएंसी। एफिशिएंसी यानी कि कार्य करने की क्षमता, ठीक है। तो सिंपल सी लॉजिक है, क्षमता हमारे लिए ज़रूरी क्यों रहती है भाई? अगर मैं आपसे कहूँ कि एक व्यक्ति है उसकी एफिशिएंसी कितनी है, दस है, और उसके पास कार्य जो करना है वो है पंद्रह, तो जब उसकी एफिशिएंसी ही दस है तो वो पंद्रह कार्य कैसे कर सकता है? अब अगर एफिशिएंसी की मैं बात करूं तो मैं कह सकता हूं टेन वर्क पर डे, दस काम प्रतिदिन। तो एक दिन में अगर दस काम किया तो जो काम पांच बच गया वो किया जाएगा आपका नेक्स्ट डे, यानी अगले दिन काम करेगा वो। और एक दिन तो ये लग गया, और अगले दिन अगर पांच काम करेगा तो आधा दिन वो लग गया, तो पंद्रह काम करने में टोटल कितना दिन लग गया, एक सही एक बटा दो, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ थ्री बाई टू डेज। तो ये हमारे लिए इसलिए एफिशिएंसी ज़रूरी होती है। एफिशिएंसी का मतलब है भी एक व्यक्ति ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन में, या मैं कहूँ per day, per hour, per minute, per second, इस तरीके से ये कितना काम करता है। तो ये चीज़ें किसको डिफाइन करती हैं, एफिशिएंसी को। तो ये चीज़ें आपको सबसे ज़रूरी रहेंगी, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चंस जो आते हैं वो आपके छः सात टाइप के क्वेश्चन रहते हैं। तो हम अपना बेसिक सा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं जो आपका रहेगा टाइप वन। और टाइप वन को हम लोग किस में डिफाइन करते हैं, टाइप वन आपका डिफाइन होता है फॉर्मूला बेस्ड। फॉर्मूला बेस्ड बहुत आसान सा टॉपिक है, ठीक है, और टाइप भी बहुत आसान है। तो सबसे पहले एक बेसिक सा क्वेश्चन अगर मैं आपसे पूछूं, मैं कहता हूं भाई अस्सी आदमी किसी काम को चालीस दिन में कर देते हैं, तो बताओ उसी काम को साठ आदमी कितने दिन में करेंगे? ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। चार यूनिट का क्वेश्चन था, आपको कितनी दे रखी है, तीन दे रखी है। अस्सी आदमी चालीस दिन में, तो साठ आदमी उसी काम को कितने दिन में करेंगे, ये चीज़ आपको निकालनी है। तो दो चीज़ें मुझे गिवन है, एक तो मैन गिवन है और दूसरा डेज गिवन है। तो हम लोग गलती क्या करते हैं, जो हमने बचपन में सीखा है उसी से हम लोग गलती कर देते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन निकालने में हम क्या करते हैं, अस्सी आदमी किसी काम को करते हैं चालीस दिन में, एक आदमी करता है चालीस बटे अस्सी में, और करवाने कितनों से है? साठ आदमियों से। तो हम क्या करते हैं, चालीस बटे अस्सी गुणा में साठ, ठीक है। तो ये कट जाता है आपका दो पे, ये चार पे, और ये कटता है पंद्रह पे। तो आप उत्तर निकाल के लाते हो तीस, और हो सकता है ये आपका पहला ही ऑप्शन मिले, ये क्या मिले आपका फर्स्ट ही ऑप्शन मिले, ठीक है। और आप लगाओगे और क्वेश्चन सही कहोगे। भी एक बात बताओ, अगर अस्सी आदमी उस कार्य को चालीस दिन में करते हैं तो साठ आदमी उस कार्य को तीस दिन में कैसे कर सकते हैं? ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो ये जो हमने गलती की, ये जो चीज़ आपको डिफाइन करवाई गई थी या सिखाई गई थी, ये चीज़ जो आपकी रहती है, ये हमने एक टॉपिक पढ़ा था जिसका नाम क्या था, यूनिटरी मेथड। यूनिटरी मेथड यानी एक यूनिट की कीमत हम निकाल लेते हैं, ठीक है। और हिंदी में क्या लिखा जाता था इसको, हिंदी में एक टॉपिक ये नाम होता था, इसका नाम होता था भी एक एक नियम, ठीक है। तो एक चीज की कीमत निकालो, आपके पास हर चीज की कीमत आ जाएगी। ये चीज हम सीखते थे। लेकिन Time and Work में जो चीजें चलती हैं, इसको हम दूसरा नाम भी देते हैं, एक चीज और बोली जाती है इसको, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है डायरेक्ट रिलेशन। डायरेक्ट रिलेशन यानी एक चीज की कीमत बढ़ाओ तो दूसरी चीज की कीमत भी बढ़ जाती है, एक चीज की कीमत घटाओ तो दूसरी चीज की कीमत घट जाती है। यानी इन दोनों के बीच में क्या है, डायरेक्ट रिलेशन है। लेकिन Time and Work जो है, इसमें जो चीजें चलती हैं वो आपकी चलती हैं इनडायरेक्ट रिलेशन, यानी विपरीत संबंध चलता है। विपरीत संबंध यानी एक चीज अगर आप बढ़ाते हो तो दूसरी चीज कम हो जाती है, और एक चीज अगर कम करते हो तो दूसरी चीज बढ़ जाती है। ये चीजें डिफाइन करी जाए कि भाई जैसे आप लेबर अगर मैन की क्वांटिटी बढ़ा देते हो तो डेज जो हैं वो कम लगेंगे, और अगर लेबर कम कर देते हो तो डेज क्या लगेंगे, ज्यादा लगेंगे। यहां पे इनडायरेक्ट रिलेशन आता है। एक रिलेशन और है, एक टॉपिक और है जो आप पढ़ोगे, वो क्या है भी, अगर आप टाइम ज्यादा है तो स्पीड क्या करनी पड़ेगी, कम करनी पड़ती है, और अगर आप स्पीड बढ़ा देते हो तो कहीं भी पहुंचने में टाइम मुझे क्या लगता है, कम लगता है। तो ये देखो इनडायरेक्ट रिलेशन है। तो यहाँ पे ये जो चीज काम करती है, दो चीजें हैं, तो यहाँ पे टॉपिक्स में आपको जो लगाना है वो लगाना है इनडायरेक्ट रिलेशन, यानी कि विपरीत संबंध लगता है। तो ये सिर्फ समझाने के लिए है, इतना सब कुछ आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। जो आपको याद रखना है वो आपको एक याद रखना है, वो होता है हमारे पास एक जनरल फॉर्मूला।
क्या होता है? जनरल फॉर्मूला। और वो जनरल फॉर्मूला क्या है? M one D one H one is equals to M two D two H two. ये जनरल फॉर्मूला है। एम किसको रिप्रेजेंट करता है? एम से क्या पता चलता है? मैन। डी से क्या पता चलता है? डेज यानी कि दिन। और एच से क्या पता चलता है? आवर्स यानी कि घंटे, आदमी, दिन और घंटे। जो जहां गिवन है वो हम रख देंगे और बाकी अगर कोई चीज़ हमें गिवन नहीं है तो उस चीज़ को हम लोग क्या कर देंगे, हटा देंगे। तो हमारे पास क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन बहुत सिंपल सा था। क्वेश्चन क्या कहता है, 80 आदमी किसी काम को 40 दिन में करते हैं तो 60 आदमी उस कार्य को कितने दिन में करेंगे? ये हमारे पास क्वेश्चन था। तो जनरल फॉर्मूला अब हमारे पास है, तो उस चीज़ से हम देखते हैं कि एम वन कितना है 80, डी वन कितना है 40, इक्वल होगा एम टू, मैन टू, दूसरे ग्रुप में आदमी कितने हैं 60, और मुझे निकालना क्या है डी टू। ठीक है, तो डी टू को यहाँ रखते हैं, 60 को नीचे ले आते हैं, तो हमारे पास क्या बना 80 इंटू फोर्टी, अस्सी गुणा चालीस बटे में साठ, तो दो हो गया, तीन हो गया, तो ये मेरे पास दिन निकल के आते हैं 160 बटे में तीन दिन। तो ये मेरा क्या है, करेक्ट आंसर है। तो ये चीज़ आपको करनी है, ध्यान रखनी। इसको हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। पॉइंट्स में बहुत कम आंसर मिलते हैं, ज़्यादातर आपकी चीज़ें किस में रहेंगी, आपकी चीज़ें रहेंगी किस में, फ्रैक्शन में, यानी भिन्न के रूप में, आप मिश्रित भिन्न के रूप में इसको लिख दो। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। एक क्वेश्चन और करते हैं, 4 यूनिट का क्वेश्चन था तो 3 दे रखी थी। अगर मान लो 6 यूनिट का क्वेश्चन आ जाए तो एक क्वेश्चन और लिख देता हूं मैं। क्वेश्चन क्या होगा, मैं कहता हूं भी 40 आदमी किसी काम को 5 दिन में 10 घंटे काम करके कर देते हैं, तो बताओ 20 आदमी इसी काम को कितने दिन में 8 घंटे करके कर देंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आपके पास निकालनी है। तो सीधा सा है, कितनी यूनिट है आपके पास, 6 यूनिट का क्वेश्चन है और आपको दे कितनी रखी है, 5 दे रखी है, तो एक आपको निकालनी है। तो वो कैसे करना है, जनरल फॉर्मूला आपके पास है, जनरल फॉर्मूला आपके पास है, क्या कहता है, M one D one H one is equals to M two D two H two, पहला ग्रुप और ये दूसरा ग्रुप। तो यहाँ क्या रखेंगे, जो चीज़ गिवन है वो रख देते हैं, फोर्टी इंटू फाइव इंटू में ten is equals to twenty into में एक्स मान लेते हैं इसको, एक्स गुणा में 8। तो एक्स अगर निकालना है तो ये 20 और 8 ये कहाँ आ जाएगा अभी, यहाँ आ जाएगा, 20 गुणा में 8। तो इसको काट लेते हैं, ये कट गया 2 पे, तो ये हो गया पचास बटे चार is equals to x. तो x बराबर किसके आ गया, पच्चीस बटे दो, यानी आपका आंसर कितना है, साढ़े बारह दिन। तो ये मेरा करेक्ट आंसर है। तो हम यहाँ से क्या सीखे भी, जो फॉर्मूला हमारे पास है उसके अकॉर्डिंग हम लोग चीजें यहाँ क्या करेंगे, पुट करेंगे। जो चीज दे रखी है वो रखो, जो चीज नहीं दे रखी उस चीज को हम लोग क्या कर देंगे, स्किप कर देंगे भाई। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोला जाता है फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस। ठीक है भाई, तो ये आपके पास कुछ एक क्वेश्चंस है। ठीक है, इसके बाद थोड़ा सा एडवांस लेवल का क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आपको एक फाइनल फॉर्मूला लिखना पड़ेगा। फॉर्मूला वही है, बस इसमें एक चीज और ऐड हो जाएगी, फाइनल फॉर्मूला, ये आप याद रख सकते हो। ये क्या होता है, डब्ल्यू वन अपॉन में M one D one H one is equals to W two upon में M two D two H two. अब ये चीज़ें तो मैंने बता दी थी पिछले वाले में कि ये चीज़ें क्या होती हैं। ये जो W1 है या W जो चीज़ रिप्रेजेंट करता है वो रिप्रेजेंट करता है वर्क यानी कि कार्य। और सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन जो रहती है वो हमारे पास रहती है वर्क और मैन में। वर्क क्या होगा, जो काम, जो काम हो रहा है, W represent होता है जो काम हो रहा है, और M होता है जो काम, जो काम कर रहा है। इन दोनों को इसी तरीके से कैटेगराइज किया जाता है। क्वेश्चन में इन्हीं दोनों में क्या रहती है, कंफ्यूजन रहती है। ये चीज ध्यान रखना। इसका एक क्वेश्चन भी बता दूंगा जहां पे आपकी कंफ्यूजन क्रिएट होती है। ठीक है, तो इसका एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है, सौ आदमी दस दिन में बारह घंटे काम करके बारह हजार कुर्सियां बना देते हैं, बारह हजार कुर्सियां बना देते हैं। तो बताओ भाई, दो सौ आदमी पांच दिन में आठ घंटे काम करके कितनी कुर्सियां बनाएंगे? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। कितनी यूनिट है? आठ यूनिट का क्वेश्चन है और आपको गिवन कितनी है, सात गिवन है। एक यूनिट निकालनी है और वो यूनिट कौन सी है, मेरे पास है डब्ल्यू टू। ये डब्ल्यू टू यानी दूसरे ग्रुप ने कितनी कुर्सियां बनाई वो मुझे चाहिए। तो सिंपल सा है, इसको हम लोग फॉर्मूले के अकॉर्डिंग पुट कर देते हैं। फॉर्मूला क्या था, फाइनल वन। अब देखो सौ आदमी जो हैं वो बारह हजार कुर्सियां बना रहे हैं, तो ये है काम करने वाले और ये है कार्य होने वाला। तो ये चीज कैटेगराइज होगी W1 में और ये चीज क्या रहेगी, M1 रहेगी। ठीक है, तो सिंपल सा है, बारह हजार बटे में सौ गुणा में दस गुणा में बारह बराबर है डब्ल्यू टू अपॉन में दो सौ गुणा में पाँच गुणा में आठ। तो डब्ल्यू टू अगर निकालना है तो आर पार गुणा करते क्रॉस मल्टीप्लाई से ये ऊपर आ जाएगा। यहाँ देखते हैं भाई, बारह हजार इंटू में दो सौ इंटू में पाँच इंटू में आठ अपॉन में सौ गुणा में दस गुणा में बारह। तो एक दो तीन, एक दो तीन, ये कैंसिल, बारह से बारह कैंसिल, तो आठ पाँच चालीस, दो सौ गुणा में चालीस, ये कितनी कुर्सियां बन गई भाई, आठ हजार कुर्सियां बन गई। तो ये जो आठ हजार है ये आपका क्या रहेगा, आंसर रहेगा। तो ये डायरेक्ट आपके फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस है, इनमें ज़्यादा कुछ नहीं रहता। अगर आपको फॉर्मूला याद है और उनका कॉन्सेप्ट अगर याद है तो वो आप डायरेक्ट कर सकते हो। कॉन्सेप्ट अगर याद है तो डायरेक्ट रख सकते हो। सीधा सा कॉन्सेप्ट है, जो चीज़ दे रखी है उसको रखो, जो चीज़ नहीं दे रखी उसको क्या कर दो, स्किप कर दो, या फिर मैं कह सकता हूँ कि उसको हटा दो। ठीक है, तो ये एक आपका क्वेश्चन है किसके according, direct formula based according. ठीक है, तो आज एक ओवरव्यू तो था वो आपको मैंने दे दिया इस चीज़ में कि ये जो टाइप वन है इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। टाइप वन में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, जैसे चीज़ें किस में रहेंगी, चीज़ें फ्रैक्शन में भी रहेंगी, चीज़ें किस में रहेंगी, फ्रैक्शन में भी रहेंगी, यानी भिन्न के रूप में भी रहेंगी। अब भिन्न के रूप में क्या देता है, वर्क आपको दे देता है। मैं कहता हूँ किसी ग्रुप ने टू बाई सेवन वर्क कर दिया, दो बटा सात काम कर दिया, तो ये क्वेश्चन भी आता है। ठीक है, और एक जो कंफ्यूजन वाला जो क्वेश्चन मैंने आपको बताया था वो क्वेश्चन भी रहता है। ठीक है, तो ये जस्ट एक आपका ओवरव्यू है। तो ओवरव्यू के अकॉर्डिंग आपके पास चीज़ें हैं कि आपको पढ़ना क्या है। तो इसको हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे जब आपका टॉपिक जो है वो आपका मेन स्टार्ट हो रहेगा, जिसमें हम हर टाइप के क्वेश्चन करेंगे। इसमें क्वेश्चन क्या रहता है, कोई ग्रुप में अगर शामिल हो गया तो ग्रुप में ऐड भी हो जाएगा। ठीक है, तो ग्रुप में से कोई चला गया तो उसकी एफिशिएंसी सब्ट्रैक्ट भी करनी पड़ेगी, यानी घटानी भी पड़ेगी। एक आपके पास आता है अल्टरनेट डेज का। अल्टरनेट डेज यानी एकांतर दिन कार्य करते हैं, एक दिन ए आया एक दिन बी आया, दो यूनिट का भी आता है, इसमें तीन यूनिट का भी क्वेश्चन आता है। ठीक है, इसके बाद आता है रिप्लेस का। रिप्लेस का मतलब है कि भी अगर ए और बी काम करना शुरू करते हैं तो हो सकता है कुछ दिनों के बाद सी की जगह कौन आ जाए या ए की जगह कौन आ जाए, सी आ जाए। तो मेन चीज क्या रहेगी, ए इसको सी को रिप्लेस, ये सी ने ए को रिप्लेस कर दिया, तो अब कार्य करने वाली यूनिट कौन है, सी और बी रह गए। ठीक है, और इसके बाद आता है काम समाप्ति से काम समाप्ति से पहले चले जाना, ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। ये जो क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन और एक ये वाला क्वेश्चन अल्टरनेट डेज वाला, ये सॉरी अल्टरनेट डेज वाला, ये वाला जो क्वेश्चन है, ये दोनों यूनिट बहुत सेम रहेंगे, ये दोनों आपको करने हैं, ठीक है। तो ये टाइप टू के क्वेश्चन हैं। इसके बाद Time and Work में आता है एफिशिएंसी बेस्ड, एफिशिएंसी यानी क्षमता वाले क्वेश्चन। अब क्षमता में कह सकता है अभी दो गुना है, दो गुना ज़्यादा है, ठीक है, ढाई गुना है, मैं कहता हूँ बीस परसेंट ज़्यादा है, तीस परसेंट कम है, साढ़े बारह परसेंट कम है, तो ये वाले क्वेश्चंस आपके रहेंगे किसमें, एफिशिएंसी में, ठीक है। इसके बाद जो चीज़ें रहेंगी वो रहेंगी भी आपके पास होटल वाले क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कॉन्ट्रैक्टर वाले क्वेश्चन आते हैं। एक कॉन्ट्रैक्टर ने किसी रोड को बनाने का कार्य शुरू किया, कुछ दिनों के बाद आदमी चले गए, तो ये कॉन्ट्रैक्टर वाले हैं, ठीक है। किले वाले क्वेश्चन आते हैं, किले में कुछ सैनिक हैं, ठीक है, कैसल वाले क्वेश्चन हैं, किले में कुछ सैनिक हैं, उनके लिए इतने दिनों का फूड है, थोड़े दिन के बाद मैं कहता हूँ कुछ और सैनिक आ गए, मैं कहता हूँ पाँच सौ सैनिक आ गए, तो अब खाना कितने दिन चलेगा, ये वाले क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन आपके रहेंगे किसमें, टाइप नंबर फोर में। फिर आपके पास लास्ट आती है चीज़ें टाइप नंबर फाइव में। टाइप फाइव में कौन से क्वेश्चंस आते हैं, मैन के, वुमेन के और चिल्ड्रन के, यानी इन तीनों की एफिशिएंसी को क्या कर देगा, वो कंबाइन कर देगा, यानी एक साथ क्वेश्चन पूछेगा, मैन का, वुमेन का और चिल्ड्रन का। तो यहाँ पे चीज़ें कैसे सॉल्व करनी है, ये आपका रहेगा टाइप फाइव में। तो ये जनरली टाइप्स हैं आपकी हैं, बहुत सारी टाइप्स हैं। वैसे क्वेश्चंस जो आपके रहेंगे वो बहुत सारे रहेंगे, तो हर जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आए हुए हैं, उनको भी हम डिस्कस कर लेंगे डेट वाइज, ठीक है। डेट के अकॉर्डिंग आपको बता दूंगा कि इस टाइप में इस टाइप का क्वेश्चन आया था, तो ये वाला क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व होता है। तो ये चीज़ें रहेंगी आपकी HSSC के अकॉर्डिंग, एसएससी के अकॉर्डिंग भी आपका सीडीएस का एग्ज़ाम है तो उसके अकॉर्डिंग ग्रुप वाई अगर आपका रहेगा तो उसमें भी आपके क्वेश्चन सेम रहते हैं। HSSC का आपका कोई भी एग्ज़ाम हो, ठीक है। सीईटी का फ़िलहाल मेन रहेगा आपका भी, सीईटी में जो चीज़ें आएंगी वो कैसे आएंगी, एसएससी हो गया, एसएससी सीजीएल जो है, सीएचएसएल जो है, ठीक है, एमटीएस जो रहेगा या दिल्ली पुलिस का सीपीओ जो है, तो उन सब में जो आपका पैटर्न रहता है सिलेबस का, वो आपका पैटर्न जो है सिलेबस का वो सेम है। तो क्वेश्चन जो रहता है वो Time and Work का बहुत कंफर्म क्वेश्चन है, हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन तो इसके मिलते ही मिलते हैं, ठीक है, ये चीज़ें कंफर्म है। तो आज के लिए सिर्फ आपके पास टाइप वन है, तो इसको एक बार अच्छे से देख लेना। अगर फिलहाल कोई डाउट आए तो उस चीज़ का कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हो। तो नेक्स्ट क्लास के लिए थोड़ा सा इंतज़ार, तो आज के लिए thank you.